दोस्तों, आपके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि सर ssc gd constable 2023 की state wise and category wise एक बार cut off आप हमें बता दीजिए। सो फाइनली आपके लिए मैं लेकर आ गया हूं आपकी cut off, और वो भी आपकी स्टेट एंड कैटेगरी वाइज, ठीक है। सो ये वीडियो देखने के बाद आपको पता लग जाएगा आपके स्टेट से आपकी कैटेगरी की cut off कितनी जाने वाली है, और जो ये cut off मैं आपको बताने वाला हूं वो स्टीक cut off के लगभग पास रहने वाली है। ऐसे में अगर आप उस रेंज के अंदर आते हो, अगर आपके मार्क्स जो मैं बता रहा हूं उस cut off के अंदर आते हैं, तो अभी से इसी वक्त से वीडियो देखने के बाद से ही अपनी फिजिकल की तैयारी आप यहां पर स्टार्ट कर देना। इसी के साथ ही आज के इसी वीडियो में मैं आपको रिजल्ट के बारे में प्लस आपको फिजिकल के बारे में भी बताने वाला हूं। सो एक कंप्लीट वीडियो आपके लिए यहां पर रहने वाली है। सो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो cut off पर जाने से पहले सबसे पहले हम यहां पर बात करेंगे एक बार रिजल्ट के ऊपर, और उसके बाद एक बार बात करेंगे फिजिकल के ऊपर। सो अगर हम यहां पर बात करते हैं सबसे पहले रिजल्ट के ऊपर कि आपका जो रिजल्ट है वो कब तक देखने को मिलेगा, तो आज जो है 3 अप्रैल को आपकी 99% संभावना है कि आपका जो रिजल्ट है वो आज ही आ जाएगा, और आज भी 11 और 12 के बीच में आने की संभावना है कि 11 और 12 तक आपका जो रिजल्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगा। अगर मैं अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चे एक सवाल उठाएंगे, मैं पहले बता देता हूं कि सर आपने 1% की पॉसिबिलिटी अब भी छोड़ दी और 1% में आप कहोगे कि कल आएगा, ठीक है। सो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, ये जो 1% की पॉसिबिलिटी अगर सच हो जाती है, आज आपका रिजल्ट नहीं आता है, तो फिर हो सकता है कि जो आपका रिजल्ट है वो यहाँ पर डिले हो जाए 3 से 4 दिन, और नेक्स्ट वीक जो है, नेक्स्ट वीक जो है वो आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर आपको देखने को मिले। क्योंकि अगर आज से लेट हो जाएगा फिर यहाँ पर एसएससी उसके अंदर टाइम लेके चलेगी, आपका जो रिजल्ट है वो नेक्स्ट वीक तक फिर आपके आउट करने की संभावना वहां पर बनेगी। उसके बाद फिर बीच में कल आएगा परसों आएगा, ये वाली बात यहाँ पर खत्म हो जाएगी, ठीक है। सो आज 11 से 12 तक पूरी पूरी पॉसिबिलिटीज है आपका रिजल्ट आउट कर दिया जाए, बट किन्हीं कारणों से अगर रिजल्ट आज नहीं आता है फिर 3 से 4 दिन मतलब कि नेक्स्ट वीक जो है वो आपके रिजल्ट आपका आने की पूरी पूरी वहां पर संभावना है, ठीक है। चलिए इसके बाद अगर मैं यहाँ पर बात कर लेता हूं एक बार आपके फिजिकल को लेकर। अगर मैं फिजिकल को लेकर बात करूं तो फिजिकल में जो है वो डिपेंड करेगा आपके रिजल्ट को लेकर। अगर आज रिजल्ट आता है, ठीक है, अगर आज 3 तारीख को रिजल्ट आता है तो भी यहां पर पॉसिबिलिटी है कि आपका जो, जो फिजिकल है वो 4 से 5 दिन और आगे यहां पर पोस्टपोन कर दिया जाए, आगे उसको सरका दिया जाए। लेकिन अगर आपका जो फिजिकल है वो नेक्स्ट वीक के ऊपर चला जाता है, ठीक है, अगर वो नेक्स्ट वीक के ऊपर चला जाता है आपका जो रिजल्ट, तो पूरी पूरी पॉसिबिलिटी होगी कि आपका जो फिजिकल है वो मई मंथ के स्टार्टिंग में जो है वहां पर आपका कंडक्ट करवाया जाएगा, वो फिर आगे पंद्रह से दस से पंद्रह दिन आगे पोस्टपोन वहां पर कर दिया जाएगा। पर पूरी पूरी संभावना यही बन रही है कि रिजल्ट अगर 3 तारीख को आता है तब भी ये संभावना बन रही है कि 5 से 7 दिन आपका जो रिजल्ट है, सॉरी जो फिजिकल है वो आगे पोस्टपोन कर दिया जाए, लेकिन वो रहेगा अप्रैल मंथ के अंदर, ठीक है।
अप्रैल मंथ के अंदर। बट अगर मैं यहाँ पर आपकी बात करूँ कि अगर आपका नेक्स्ट वीक के ऊपर अगर रिजल्ट चला जाता है तो फिर पॉसिबिलिटी है कि आपका जो फिजिकल है वो भी आगे 10-12 दिन बढ़कर नेक्स्ट मंथ के ऊपर ही आपका यहाँ पर चला जाएगा, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ ये पॉसिबिलिटी बेस्ड है, यहाँ पर कोई भी ऑफिशियल नहीं है। ऑफिशियल अभी भी आपकी जो 15 अप्रैल जो तारीख है वो यहाँ पर डिसाइड की गई है, उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं किया गया है। बट अजम्पशन यही है, पॉसिबिलिटीज यही बन रही है इनको देखते हुए कि आपका जो फिजिकल है वो यहाँ पर डेट आगे बढ़नी चाहिए, आपको यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा टाइम थोड़ा सा और दिया जाना चाहिए ताकि रिजल्ट आने के बाद जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनको एटलीस्ट ज़्यादा नहीं तो 15 दिन तो कम से कम यहाँ पर मिलने चाहिए, ठीक है। सो इसी बेस के ऊपर ये सारी चीज़ कही जा रही है कि आपका जो फिजिकल है वो पोस्टपोन हो सकता है। अब यहाँ पर रिजल्ट और फिजिकल की आपको मैंने बता दी। अब एक बार बात कर लेते हैं आपकी कट ऑफ को लेकर कि आपकी कट ऑफ कितनी क्या कुछ रह सकती है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको कट ऑफ बताने वाला हूँ, तो इसको एक बार आप समझ के जाइए। यहाँ से आप ऐसा नहीं कि इसको ये आप बाद में भी स्क्रीनशॉट ले लोगे तो आप देख सकते हो, लेकिन कुछ चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ ये रेड जोन के अंदर, ठीक है, अगर ये मैं रेड जोन की चीज़ों की अगर मैं बात करता हूँ स्टेट्स की, जैसे राजस्थान, एमपी, यूपी, हरियाणा, बिहार, यूके, एक दिल्ली भी इसके अंदर ऐड होता है। सो अगर यहाँ से आप अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और ये यहाँ पर देखिए जो ये लाइन से ऊपर वाले हैं ना, ये सारे हैं, ये वाले हैं क्वेश्चंस और ये वाले हैं नंबर आपके, ठीक है। ये है क्वेश्चन और ये है नंबर, याद रखना, ठीक है। सो अगर आपने इक्यावन से चौवन क्वेश्चन सही किए हैं, मतलब कि 102 से 104 नंबर आपके बन रहे हैं, तो आप अपने आप को सेफ समझ लेना। आप फिजिकल में आपका नंबर आने वाला है, ये फिजिकल की कट ऑफ है, फाइनल कट ऑफ इससे थोड़ी सी ऊपर जा सकती है, ठीक है, वो मैं आपको देखी जाएगी, वो रिजल्ट आने के बाद बता देंगे। अगर मैं ओबीसी की बात करूं तो उनचास से इक्यावन क्वेश्चंस या फिर अट्ठावन, अट्ठानवे से 102 क्वेश्चंस अगर आपके बन रहे हैं, सॉरी एक मिनट, ये पेन वाइट हो गया है, एक बार हम इसे वो कर लेते हैं। चलिए देखिए, अगर आपके अट्ठानवे से 102 क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बन रहे हैं या फिर उनचास से इक्यावन क्वेश्चन यहाँ पर बन रहे हैं तो आप अपने आप को सेफ समझ लेना। 50 से तिरपन ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर अगर आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं या 100 से 106 नंबर बन रहे हैं तो आप सेफ है। छियालीस से उनचास एससी कैटेगरी के अंदर अगर आपके क्वेश्चंस है, बानवे से अठानवे नंबर बन रहे हैं तो आप सेफ है। चौवालीस से छियालीस क्वेश्चंस आपके सही है या फिर अट्ठासी से बानवे नंबर बन रहे हैं तो भी आप यहाँ पर अपने आप को जो है सेफ यहाँ पर आप समझ सकते हो, ठीक है। चलिए इसके बाद अगर मैं बात करता हूं छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, ओडिशा, पंजाब और वेस्ट बंगाल की, सो अगर आपके अनरिजर्व में छत्तीस से उनतालीस क्वेश्चन सही है या फिर बहत्तर से अठहत्तर नंबर आपके बन रहे हैं तो आप सेफ हो। पैंतीस से अड़तीस ओबीसी में क्वेश्चन सही है, सत्तर से छिहत्तर अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं तो आप सेफ हैं। पिछहत्तर से छत्तीस तो अगर आपके ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर अगर आपके क्वेश्चन सही है या सत्तर से बेहतर नंबर बन रहे हैं तो भी आप सेफ हैं। तैंतीस से पैंतीस अगर क्वेश्चन सही है एससी कैटेगरी में छियासठ से सत्तर नंबर आपके बन रहे हैं तो आप सेफ हैं। तैंतीस से बत्तीस अगर क्वेश्चन सही है, बासठ से चौसठ अगर आपके नंबर बन रहे हैं तो आप यहां पर अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, ठीक है।
Gujarat, Jammu Kashmir, north east या फिर और जितने भी स्टेट्स बच जाते हैं जो इस लिस्ट में नहीं है, इस लिस्ट में जितने भी स्टेट्स नहीं है उनके अलावा जितने भी बच गए, जितने भी उनके अलावा जितने भी बच गए, उन सबकी कट ऑफ ये वाली रेंज में रहने वाली है। ऑल स्टेट्स यहाँ पर मैं कह देता हूँ जिनका भी लिस्ट के अंदर नाम नहीं है उनके, ठीक है। सो यहाँ पर अनरिजर्व 26 से 30 क्वेश्चंस या फिर बावन से 60 नंबर, 25 से 27 ओबीसी के क्वेश्चंस, 50 से चौवन नंबर आपके या तो बन रहे तो आप सिलेक्ट है। 26 से 29 ईडब्ल्यूएस के क्वेश्चन सही हैं, बावन से अट्ठावन आपके नंबर हो, या फिर एससी कैटेगरी में 24 से 25 क्वेश्चन सही हैं, 48 से 50 आपके नंबर बन रहे हो तो भी आप सेफ है। एसटी कैटेगरी में 23 से 24 क्वेश्चन सही हैं या 46 से 48 आपके नंबर बन रहे हैं तो आप यहां पर फिजिकल की तैयारी अभी से शुरू कर दो, अभी अपने शूज पहन के ग्राउंड जो है वहां पर आप चले जाना, ठीक है। चलिए, सो इसके बाद झारखंड और हिमाचल की अगर मैं बात करूं तो 41 से 43 क्वेश्चंस अगर अनरिजर्व में सही है या फिर बयासी से छियासी नंबर आपके बन रहे हैं तो आप सेफ हैं। उनतालीस से बयालीस अगर ओबीसी में क्वेश्चन सही है, अठहत्तर से चौरासी आपके मार्क्स बन रहे हैं तो सेफ हैं। इसके अलावा अगर आप यहां पर 40 से बयालीस अगर आपके नंबर ईडब्ल्यूएस में क्वेश्चन सही है और अस्सी से अस्सी से चौरासी आपके अगर नंबर बन रहे हैं तो आप अपने आप को सेफ यहां पर समझ सकते हैं। सेम अगर सैंतीस से उनतालीस एससी कैटेगरी में अगर आपके क्वेश्चन सही हैं, चौहत्तर से अठहत्तर नंबर आ रहे हैं तो आप अपने आप को फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दो। चौंतीस से छत्तीस अगर आपके यहाँ पर क्वेश्चन सही है एसटी कैटेगरी के झारखंड और हिमाचल प्रदेश से, या फिर आपके अड़सठ से बेहतर नंबर बन रहे हैं तो आप अपने आप को फिजिकल के लिए सेफ मान सकते हो। और ये जो कट ऑफ मैंने आपको यहाँ पर बताई है इसके अंदर प्लस माइनस टू क्वेश्चंस का, प्लस माइनस टू क्वेश्चंस का यहां पर जो है वेरिएशन आपको देखने को मिलेगा भाई, ठीक है। अब टू क्वेश्चंस का मतलब क्या हो गया, लगभग लगभग दो से चार नंबर। यहां पर मैं और भी बता दूं, दो से चार नंबर भाई आपके, ठीक है, नंबर जो है उनका वेरिएशन आपको देखने को मिलेगा। मतलब कि अगर यहाँ पर 102 बनाई है तो यहाँ पर हो सकती है कि आपकी 100 नंबर भी यहाँ पर कट ऑफ जा सकती है, या फिर यहाँ पर एक सौ, एक सौ दो है तो इससे चार यहाँ पर मैक्सिमम बताई है, सो हो सकता है कि यहाँ पर 106 भी आपकी मैक्स जा सकती है। सो ये वेरिएशन आपको अप डाउन देखने को जरूर मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। दो से चार नंबर का वेरिएशन आपको देखने को मिल सकता है। सो अगर आप इस लिस्ट के अंदर आ रहे हैं और आपके नंबर दो से चार का वेरिएशन के आसपास ही हो तो अभी से आप फिजिकल की तैयारी कर लो। किसी को भी ये नहीं है कि ये जो आप कट ऑफ देखोगे उसके बाद आपको पता लग जाएगा कि अगर इसमें आपका नंबर आ रहा है तो आपका सिलेक्शन कोई भी यहाँ पर नहीं रोक सकता है, ठीक है। सो बस यही कुछ थी आपके लिए कट ऑफ की आप बार बार बोल रहे थे। होप सो आपकी कट ऑफ यहाँ पर क्लियर हो गई होगी। सो अगर आपके डाउट क्लियर हो गए हैं तो वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, नमस्कार।